तो देखिए, इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे चेक करेंगे कि आप लोगों का Atm card बना है या फिर नहीं बना है। Atm card अप्लाई किए हुए काफ़ी दिन हो गए, जैसे दो महीने, चार महीने, छः महीने हो गए, लेकिन अभी तक आप लोगों को Atm card नहीं मिला है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है और कैसे चेकआउट करोगे कि आप लोग के नाम से Atm card आप लोगों के अकाउंट पे इशू हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो है गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और शानदार वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, बेसिकली बात करें सभी बैंकों के बारे में, देखिए यहाँ पर मैं किसी बैंक का एग्जांपल लेकर के मैं आप लोग को नहीं दिखाने वाला हूँ, क्योंकि मेरे पास सब कुछ कंप्लीट है। देखिए, लगभग ये प्रॉब्लम देखा गया है State Bank of India, Central Bank of India, Bank of India, Bank of Baroda और पंजाब नेशनल बैंक जैसे कई बैंकों में ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रहा है कि Atm card अप्लाई किए हुए काफ़ी दिन हो गए, लेकिन अभी तक Atm card नहीं मिला है। तो देखिए क्या रीज़न है और कैसे चेकआउट करोगे कि आप लोग का Atm card बना है कि नहीं बना है। तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लेते हैं कि Atm card अप्लाई करने की प्रोसेस के बारे में। देखिए, इसी पर मेन डिपेंड करता है कि कैसे आप लोग Atm card अप्लाई किए हो, आप लोग का Atm card बना है या फिर नहीं बना है। तो देखिए, नॉर्मली अगर बात करें तो Atm card दो तरीके से अप्लाई किया जा सकता है। पहला है ऑफलाइन तरीका, दूसरा है ऑनलाइन तरीका। तो देखिए, अगर आप लोगों ने ऑनलाइन तरीका से Atm card अप्लाई किया है तो ऑनलाइन तरीका से अगर अप्लाई किए हो, जैसे मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग के जरिए सर्विस रिक्वेस्ट से आप लोग Atm card रिक्वेस्ट किए हो, तो आप लोग का Atm card समझ लीजिए कि निन्यानवे परसेंट है कि आप लोग का Atm card बन चुका है। अगर आपको नहीं मिला है तो इसके पीछे का भी रीज़न है, जैसे कि मान लीजिए Atm card आपके होम एड्रेस पर आता है, ठीक है, तो आप घर पर नहीं रहते हो या फिर जो डाकिया है, पोस्टमैन है, जो Atm card लेकर के आता है वो आपको जानता नहीं है, जिसके वजह से Atm card को दोबारा से रिटर्न कर देता है या फिर आपके होम ब्रांच में जो है जमा कर देता है। या फिर Atm card मान लीजिए आपका अकाउंट कहीं और पर है, किसी और जो बैंक है वो बैंक अकाउंट कहीं और पर है और आपका होम एड्रेस कहीं और पर है, ठीक है, तो ऐसे में जो Atm card आता है आपके होम ब्रांच में आता है, तो आप लोग ब्रांच में जा कर के ज़रूर एक बार चेकआउट कर लें कि आप लोग का Atm card आपके ब्रांच में तो नहीं, नहीं आया है, जिसकी वजह से आप लोग को नहीं मिल पाया। अब देखिए दूसरा तरीका, सॉरी, तो देखिए दूसरा तरीका है ऑफलाइन तरीका। ऑफलाइन तरीका में ये तरीका है कि आप लोग अपने होम ब्रांच में जाकर के Atm card अप्लाई करते हो, ठीक है, फॉर्म वगैरह सब कुछ जमा करते हो और इंतज़ार करने भाई बैठ जाते हो कि अब मेरा Atm card आएगा ही। तो देखिए मैं आप लोग को बता दूं, खासतौर से State Bank of India, Bank of India in customers के लिए कि Atm card का फॉर्म केवल बैंक में जमा करने से आप लोग का Atm card इशू नहीं हो जाता है, ठीक है। जब तक बैंक का एम्प्लॉय आपके एटीएम फॉर्म के ऊपर एक्शन नहीं लेता है, जब तक उसे फॉरवर्ड नहीं करता है, जब कर, जब तक आपके अकाउंट से Atm card को रिक्वेस्ट नहीं करता है, तब तक वो आपका Atm card का अप्लाई किया जाना कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जब देखिए, जब वो लोग अप्लाई कर देते हैं, ठीक है, तभी आपका मान लीजिए कि सफल हुआ, नहीं तो कई कई बैंकों में तो ऐसा होता है कि ATM कार्ड अगर आप लोग फॉर्म फॉर्म जमा कर दो ATM कार्ड का, सब कुछ डॉक्यूमेंट्स लगा करके, जब दूसरी बार दोबारा से री अप्लाई करने जाओ तो पहला वाला फॉर्म भी उसी लिस्ट में मिल जाता है, ठीक है। तो ये हाल है हमारे बैंक के एम्प्लॉय का। वो लोग इतना ज़्यादा, कभी-कभी तो मैं किसी स्पेशली बैंक का मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन इतना ज़्यादा काम चोरी करते हैं कि वो लोग रिक्वेस्ट करते ही नहीं ATM कार्ड। और इधर आम पब्लिक परेशान रहता है कि मेरा ATM कार्ड कब मिलेगा, कब मिलेगा, कब मिलेगा। तो ऐसे स्थिति में अगर आपके यहाँ हो रहा है, दो बार तीन बार हो गया अप्लाई करते हुए, अभी तक आप लोग का ATM कार्ड नहीं आया है, तो आप लोग कुछ ऐसा ही स्थिति समझिए अपने साथ, ठीक। लेकिन अब बात कर लेते हैं कि कैसे आप लोग चेक करोगे। पहली बात तो ये प्रॉब्लम से आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि आप लोग का ATM कार्ड बना होगा कि नहीं बना होगा। तीन बार चार बार अप्लाई करते होगे तो यही समझ लो कि यही, यही प्रॉब्लम है जिसकी वजह से नहीं बन रहा है। और जो मेन प्रॉब्लम है कि अगर मान लीजिए आप लोगों ने अप्लाई किया है, एक महीना दो महीना चार महीना हो गया, तो कैसे आप लोग को पता चलेगा कि ATM कार्ड बना है कि नहीं। तो देखिए, पहली बात कि आप लोगों के जैसे ATM कार्ड बना होगा तो आप लोगों के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर मैसेज आ गया होगा, डिस्पैच का मैसेज आ गया होगा कि आप लोगों का ATM कार्ड यहाँ से डिस्पैच कर दिया गया है। लेकिन अगर डिस्पैच का मैसेज नहीं आया तो देखिए आप लोग कस्टमर केयर में अपने अकाउंट डिटेल्स के साथ अगर कॉल करके पता करोगे तो वहाँ से पता चल जाएगा कि आपके अकाउंट पर कितना नंबर आप कितने ATM कार्ड जो है एक्टिव हैं। तो यहाँ से आप आइडिया लगा सकते हो कि आप लोग का ATM कार्ड मतलब बन चुका है या फिर नहीं बन चुका है, ठीक है। बाकी इसके अलावा कोई भी दूसरा तरीका नहीं है कि आप लोग पता कर सको कि ATM कार्ड बना है या फिर नहीं। वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नए Solution के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।